Hello everyone, welcome to HVS Studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे न्यू अपॉइंटमेंट 2021। तो आपके जो भी आने वाले एग्जाम्स होंगे उनके लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रह सकता है वो रहेगा न्यू अपॉइंटमेंट। काफ़ी सारी अपॉइंटमेंट रहेंगी जो कि 2021 में करी गई हैं और उनसे 100% आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये जो वीडियो रहेगी ये जुलाई 2021 तक की अपडेटेड वीडियो रहेगी। तो जितनी भी अपॉइंटमेंट हुई हैं अभी तक टिल डेट जितनी भी अपॉइंटमेंट हुई हैं वो सब इस वीडियो में डिस्कस करी जाएंगी। और current Affair जो रहेगा 2021 का, उसके लिए आपको पता है 600 प्लस क्वेश्चंस की हमने current Affair की एक ई बुक जो है ये लॉन्च करी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके एग्जाम्स के लिए। तो इस पर आपको फ्लैट 70% ऑफ प्रोवाइड कराया जा रहा है। ये जो ई बुक रहेगी सिर्फ आपको 29 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। इसका रेट हमने 29 रुपये इसलिए रखा है जिससे कि हर एक व्यक्ति इसको बाई कर सके, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप इसको ज़रूर बाय करें, इससे आपको 100% क्वेश्चंस मिलेंगे आपके एग्जाम में। हमारी गारंटी रहेगी कि जितने भी अपॉइंटमेंट रहेंगी, जितनी भी current Affair के क्वेश्चन रहेंगे, उसके क्वेश्चन आपको इस वीडियो से मिल जाएंगे। तो आप इसको ज़रूर बाय करें। इसका जो लिंक रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा recently who has been the new prime minister of Israel. तो इजराइल जो कंट्री रहेगी उसके प्राइम मिनिस्टर अभी हाल ही में चुने गए हैं, तो उनका क्या नाम रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा नफ्ताली बेनेट। नफ्ताली बेनेट जो हैं ये अभी करंट टाइम में न्यू प्राइम मिनिस्टर चुने गए हैं इजराइल कंट्री के। इनसे पहले कौन थे? तो बेंजामिन नेतन्याहू जो थे इनसे पहले प्राइम मिनिस्टर थे इजराइल कंट्री के, जो कि 12 साल से प्राइम मिनिस्टर के पद पे बने हुए थे। अब आपको यहाँ पे ये बात भी पता होनी चाहिए कि इजराइल जो कंट्री रहेगी उसके नए प्रेसिडेंट भी चुने गए हैं, तो उनका क्या नाम रहेगा? तो उनका नाम हो जाएगा आइसैक हर्जोग। आइसैक हर्जोग जो है ये नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं इजराइल कंट्री के। तो प्रेसिडेंट भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और प्राइम मिनिस्टर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और अगर दोस्तों हमारी जो पुरानी ई बुक रहेगी 2000 क्वेश्चंस की जो ई बुक रहेगी, जिसमें 500 साइंस के क्वेश्चन, 500 current affairs के, 500 STATIC GK के और 500 जनरल नॉलेज के, तो ये सब क्वेश्चन 2000 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए गए थे इस ई बुक में, जिस पर आपको फ्लैट 67% ऑफ दिया गया था। ये सिर्फ आपको 99 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। इसमें 2020 के पूरे current Affair के क्वेश्चंस होंगे। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज रहेगी, एक ई बुक रहेगी आपके एग्जाम के लिए। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको भी ज़रूर बाय करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who has been recently appointed as the Director General of International Solar Alliance? तो International Solar Alliance most important नाम रहता है। इसकी जो स्थापना करी गई थी वो नरेंद्र मोदी जो कि करंट में प्राइम मिनिस्टर हैं इंडिया के, उनके द्वारा ही करी गई थी, तो इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। और इसकी जो मेंबर कंट्रीज रहेंगी वो 121 प्लस मेंबर कंट्रीज हैं। और अब आपको इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि डायरेक्टर जनरल की अपॉइंटमेंट करी गई है तो वो कौन रहेंगे, तो हमारा आंसर हो जाएगा अजय माथुर। अजय माथुर जो है इनको चुना गया है director general international solar alliance का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the new governor of Madhya Pradesh state appointed recently? तो दोस्तों आप सबको पता ही होगा कि आठ स्टेट्स के गवर्नर जो हैं वो बदले गए हैं करंट टाइम में। 2021 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। तो वो आठों के आठों गवर्नर्स, आपको उनका नाम जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से याद होना चाहिए, क्योंकि 100% आपको गवर्नर के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके आने वाले एग्जाम्स में। तो मध्य प्रदेश के नए गवर्नर किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा मंगू भाई चंगन भाई पटेल। मंगू भाई चंगन भाई पटेल जो हैं इनको अभी हाल ही में नया नया गवर्नर चुना गया है मध्य प्रदेश स्टेट का। अगर बाकी गवर्नर्स की बात करी जाए तो उनको भी एक बार हम देख लेते हैं। तो आठ स्टेट्स के नए गवर्नर चुने गए हैं, कौन-कौन सी स्टेट्स रहेंगी? तो केरला स्टेट के नए गवर्नर चुना गया है तभार चंद गहलोत को। मिजोरम के रहेंगे हरि बाबू कंभमपति। गोवा का चुना गया है पी एस श्रीधरन पिल्लई को। हिमाचल प्रदेश का चुना गया है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को। हरियाणा का चुना गया है बंदरू दत्तात्रेय को। झारखंड का चुना गया है रमेश बैस को। और त्रिपुरा का चुना गया है सत्यदेव नारायण आर्य को। ये आठों के आठों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे और आपका जो भी एग्जाम हो उसमें आपको ये क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Recently who was appointed the new chairman of the Airport Authority of India? तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, एएआई जो होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, उसका नया चेयरमैन किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा संजीव कुमार। संजीव कुमार को चुना गया है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नया चेयरमैन। इनसे पहले कौन था? कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह की अपॉइंटमेंट भी हो चुकी है, उनको कोई और पद जो है वो दे दिया गया है, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the CEO of Niti Aayog recently whose tenure increased by one year? तो एक साल के लिए किसका टेन्योर जो है वो बढ़ा दिया गया है नीति आयोग के सीईओ के पद के लिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा, आपको पता होगा अमिताभ कांत जो है ये करंट टाइम में सीईओ थे नीति आयोग के। वाइस चेयरमैन कौन है? तो वो जाएंगे राजीव कुमार। और चेयरमैन कौन होता है नीति आयोग का? तो वो होते हैं प्रधानमंत्री मोदी। प्रधानमंत्री जो भी होंगे वो चेयरमैन हो जाएंगे नीति आयोग के। तो पीएम मोदी नीति आयोग के करंट टाइम में चेयरमैन है। स्थापना इसकी कब हुई थी? तो 2015 में इसका स्थापना करी गई थी, जिसको कि पहले प्लानिंग कमीशन के नाम से जाना जाता था। Who has been recently appointed as the president of Confederation of Indian Industry, जिसको कि CII भी बोला जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टीवी नरेंद्रन। टीवी नरेंद्रन जो है इनको चुना गया है president Confederation of Indian Industry का। Rebeca Grynspan is from which country who is appointed as the Secretary General of the United Nations Conference on Trade and Development, जिसको कि अंकटाड के नाम से भी जाना जाता है। तो अंकटाड की सेक्रेटरी जनरल चुना गया है रेबेका ग्रिन्सपन को। आपसे ये भी पूछा जाता है कि किसको सेक्रेटरी जनरल चुना गया, तो आपको नाम जरूर याद रखना है। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि रेबेका ग्रिन्सपन जो है ये कौन सी कंट्री से रहेंगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा कोस्टा रिका। कोस्टा रिका जो कंट्री रहेगी वहां की एक सिटीजन रहेंगी रबेका ग्रिन्सपन, जिनको की सेक्रेटरी जनरल चुना गया है अंकटाड का। Who has been recently appointed as the 48th Chief Justice of India? इस क्वेश्चन का आंसर हर एक व्यक्ति को पता होगा। हमारा आंसर हो जाएगा एनवी रामनन। एनवी रामनन जो है इनको 48th chief justice चुना गया है इंडिया का। इनसे पहले शरद अरविंद बोबडे जो थे ये 47th चीफ जस्टिस थे इंडिया के। Recently who has been appointed as its grievance officer in India by Facebook? तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन रहते हैं, एक तो फेसबुक के ग्रीवेंस ऑफिसर, एक व्हाट्सएप के और एक ट्विटर के। इन तीनों क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो इन तीनों के ग्रीवेंस ऑफिसर जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब ग्रीवेंस ऑफिसर जो होते हैं ये क्या होते हैं? तो भारत सरकार जो है जितनी भी सोशल मीडियाज हैं जिनके 50 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं इंडियन, उनको एक नोटिस दिया गया है सिक्योरिटी के लिए कि जो उनको कि उनको भारत के अंदर एक ग्रीवेंस ऑफिसर जो है वो अपॉइंट करने पड़ेंगे अपनी सोशल मीडिया एप्लीकेशन के लिए। इसलिए जितनी भी सोशल मीडिया एप्लीकेशंस हैं जिनके 50 लाख से ज़्यादा इंडियन फॉलोअर्स हैं उनको एक ग्रीवेंस ऑफिसर भारत के लिए अपॉइंट करना पड़ेगा। तो फेसबुक का ग्रीवेंस ऑफिसर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्फूर्ति प्रिया। स्फूर्ति प्रिया जो है इनको फेसबुक के द्वारा ग्रीवेंस ऑफिसर चुना गया है। दो मोस्ट इंपॉर्टेंट और रहेंगे, कौन-कौन से रहेंगे? तो एक रहेंगे व्हाट्सएप के जो कि रहेंगे परेश बी लाल, ट्विटर के रहेंगे जो कि रहेंगे जेरेमी कैसल। जेरेमी कैसल को ट्विटर का ग्रीवेंस ऑफिसर चुना गया है और व्हाट्सएप का चुना गया है परेश बी लाल को। Which country's super model Natalia Vodianova has been has been named UN Goodwill Ambassador? तो नतालिया वोडियानोवा जो हैं ये कौन सी कंट्री की सुपर मॉडल रहेंगी जिनको कि यूएन गुडविल एम्बेसडर चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रशिया। तो रशिया जो कंट्री है वहां की एक सुपर मॉडल रहेंगी जिनको कि यूएन गुडविल एम्बेसडर चुना गया है। Who has been recently appointed as the captain of Indian women's hockey team? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इंडियन वुमेन्स हॉकी टीम का कैप्टन किसको चुना गया? तो आप सबको पता होगा, हमारा आंसर हो जाएगा रानी रामपाल। रानी रामपाल जो हैं इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो कि इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्ट्स ऑनर होता है उससे 2020 में इनको सम्मानित किया गया था। यहाँ पे मेल जो टीम रहेगी, जो इंडियन मेल हॉकी टीम रहेगी, उसकी भी कैप्टन की अपॉइंटमेंट करी गई है, तो वो कौन हो जाएंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनप्रीत सिंह। तो मनप्रीत सिंह जो है इनको नया कैप्टन चुना गया है इंडियन मेंस हॉकी टीम का। दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। Recently Samia Suluhu Hassan became the first woman president of which country? तो फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट काफी सारी कंट्रीज की अपॉइंट करी गई हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो सामिया सुलुहू हसन जो है ये कौन सी कंट्री की पहली महिला प्रेसिडेंट चुनी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा तंजानिया। तंजानिया जो कंट्री है वहां की पहली महिला प्रेसिडेंट चुना गया है समिया सुलुहू हसन को।
Who has been recently appointed as the chairman of the WHO Executive Board? तो WHO World Health Organization का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसका चेयरमैन किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा पैट्रिक अमोत। पैट्रिक अमोत जो है इनको चेयरमैन चुना गया है WHO executive board का। इनसे पहले डॉक्टर हर्षवर्धन जो थे ये एग्जीक्यूटिव बोर्ड के ये चेयरमैन थे एग्जीक्यूटिव बोर्ड के। Recently Hima Kohli has been appointed as the first woman chief justice of the High Court of which state? तो हिमा कोहली जो है इनको पहला महिला चीफ जस्टिस चुना गया है कौन सा हाई कोर्ट का। तो यहाँ भी पहली महिला आ गई, तो पहली महिला जहां पे आ गया वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। तो हिमा कोहली को कौन सी स्टेट का चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तो तेलंगाना जो स्टेट रहेगी यहाँ की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है हिमा कोहली हाई कोर्ट की। Who has become the new education minister recently? तो दोस्तों आप सबको पता ही होगा कि उसमें 43 नए मिनिस्टर्स जो हैं वो चुने गए हैं। तो उसकी जो सेपरेट वीडियो है वो आपको चैनल पे मिल जाएगी। हम पूरी डिटेल जो है वो इस वीडियो में नहीं बता सकते क्योंकि ये जो वीडियो रहेगी ये काफ़ी बड़ी वीडियो बन जाएगी अगर हम पूरी चीज़ इसमें डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए जो अलग वीडियो बनाई गई है आप उसको देख लें, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, सारे क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस करे गए हैं, तो आप उसको ज़रूर जाके देखें। तो एजुकेशन मिनिस्टर किसको चुना गया है हाल ही में? तो हमारा आंसर हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान। तो धर्मेंद्र प्रधान जो है ये अब करंट टाइम में एजुकेशन मिनिस्टर रहेंगे भारत के, ये आपको पता होना चाहिए। रीशफल हुआ है पूरा यूनियन मिनिस्ट्री जो है वो रीशफल कर दी गई है, काफ़ी सारी नई अपॉइंटमेंट करी गई हैं, काफ़ी सारे रेजिग्नेशंस हुए हैं, तो आप उनको ज़रूर पढ़ें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been recently appointed as the Vice Chief of the Indian Air Force? तो इंडियन एयरफोर्स के वाइस चीफ चुना गया है, इंडियन नेवी का भी नया वाइस चीफ चुना गया है, तो दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इंडियन एयरफोर्स का नया वाइस चीफ किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा विवेक राम चौधरी। विवेक राम चौधरी जो है ये वाइस चीफ रहेंगे इंडियन एयरफोर्स के। Who has been recently appointed as the election commissioner? तो नए इलेक्शन कमिश्नर कौन चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अनूप चंद्र पांडे। अनूप चंद्र पांडे जो हैं ये नए इलेक्शन कमिश्नर रहेंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर किसको चुना गया तो आपका आंसर हो जाएगा सुशील चंद्र। सुशील चंद्र जो है ये नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहेंगे और इलेक्शन कमिश्नर नया चुना गया है अनूप चंद्र पांडे को। Who is the new CMD of Food Corporation of India, जिसको कि एफसीआई भी बोला जाता है। तो चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर किसको चुना गया है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का? तो हमारा आंसर हो जाएगा अतीश चंद्र। अतीश चंद्र जो है ये एफसीआई के नए सीएमडी रहेंगे।
Recently who has been appointed as the chairman of National Human Rights Commission? तो एनएचआरसी के नए चेयरमैन किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा Arun Kumar Mishra. Most important question रहेगा, अरुण कुमार मिश्रा को नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का चेयरमैन चुन लिया गया है। Who has been recently appointed as the new CEO of UIDAI? UIDAI जो होता है किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? तो हमारे आधार कार्ड जो होते हैं उसकी डेवलपमेंट हो गई, उसकी मैन्युफैक्चरिंग हो गई, उससे रिलेटेड काम होता है यूआईडीएआई का। तो इसके सीईओ किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सौरभ गर्ग। सौरभ गर्ग जो है ये नए सीईओ रहेंगे यूआईडीएआई के। Who has been recently appointed as the new Director General of World Trade Organization? 100% आपको आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसे आप एसएससी की अगर तैयारी कर रहे हैं एसएससी सीजीएल का, तो उसमें किसी ना किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन 100% देखने को मिलेगा। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नए डायरेक्टर किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा Ngozi Okonjo Iweala. Ngozi Okonjo Iweala जो हैं इनको नया डायरेक्टर जनरल चुना गया है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। Most important question. Who has been recently appointed as the vice chief of the naval staff? तो हमने आपको पीछे बताया था नेवल स्टाफ के नए वाइस चीफ भी चुने गए हैं, तो उनका क्या नाम रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा रवनीत सिंह। रवनीत सिंह जो है इनको नया वाइस चीफ चुना गया है नेवल स्टाफ का। Recently who has been appointed as the chairman of the external auditor committee of the United Nation? तो यूनाइटेड नेशन की एक कमेटी रहेगी एक्सटर्नल ऑडिटर कमेटी, उसका चेयरमैन चुना गया है हाल ही में। किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा जीसी मुर्मू। जीसी मुर्मू कौन है? तो हमें तो हमारे इंडिया के करंट टाइम में कैग ऑफिसर रहेंगे, comptroller auditor general of India रहेंगे जीसी मुर्मू, जिनको कि चेयरमैन चुना गया है यूएन के एक्सटर्नल ऑडिटर कमेटी का। Who has been recently reappointed as the MD and CEO of Axis Bank? तो एक्सिस बैंक के पुराने जो एमडी और सीईओ थे उनको ही दोबारा अपॉइंट कर लिया गया है पद के लिए। तो हमारा कौन रहेंगे? तो वो कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमिताभ चौधरी। अमिताभ चौधरी को ही रीअपॉइंट करा गया है एमडी और सीईओ के पद के लिए एक्सिस बैंक में। Who has been recently appointed as the special director of CBI? तो यहाँ पे दो क्वेश्चन होते हैं, एक तो होता है स्पेशल डायरेक्टर किसको चुना गया सीबीआई का, और एक होता है कि डायरेक्टर किसको चुना गया। तो यहाँ पे आपसे स्पेशल डायरेक्टर पूछा गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रवीण सिन्हा। प्रवीण सिन्हा जो है इनको स्पेशल डायरेक्टर चुना गया है। और डायरेक्टर कौन रहेंगे सीबीआई के सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल जो है ये डायरेक्टर रहेंगे और प्रवीण सिन्हा जो है ये स्पेशल डायरेक्टर रहेंगे।
Recently Meenakshi Verma was made home minister for a day in which state? तो मीनाक्षी वर्मा जो हैं इनको एक दिन के लिए होम मिनिस्टर चुना गया था कौन सी स्टेट का? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो स्टेट रहेगी वहां का एक दिन के लिए होम मिनिस्टर चुना गया था मीनाक्षी वर्मा को। ऐसे ही जो उत्तराखंड स्टेट रहती है वहां के लिए भी एक दिन का चीफ मिनिस्टर चुना गया था। आपको अगर उनका नाम याद है तो आप हमको कमेंट करके बताएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been recently appointed as the new administrator of the US Space Agency NASA? तो नासा जो ऑर्गेनाइजेशन है, स्पेस एजेंसी है अमेरिका की, उनका न्यू एडमिनिस्ट्रेटर चुना गया है, तो वो किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिल नेल्सन। बिल नेल्सन जो है इनको नया एडमिनिस्ट्रेटर चुना गया है स्पेस एजेंसी नासा का। इसरो के एडमिनिस्ट्रेटर या फिर डायरेक्टर कौन है? तो वो रहेंगे के सिवान। डीआरडीओ के कौन है? तो जी Satish Reddy. Who has been recently appointed as the Director General of NADA? तो नाडा जो है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, उसके डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिद्धार्थ लोंगजैम। सिद्धार्थ लोंगजैम जो है इनको नया डायरेक्टर जनरल चुना गया है नाडा का, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी का। Who has been recently appointed as the Director General of NIA? तो एनआईए की फुल फॉर्म होती है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नए डायरेक्टर जनरल कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा कुलदीप सिंह, जो कि पहले एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल थे, तो इनको डायरेक्टर जनरल चुन लिया गया है एनआईए का। Who has been recently appointed as the new CMD of SIDBI? तो small industry development bank of India SIDBI के नए सीएमडी किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा एस रामानन। एस रामानन जो है इनको नया सीएमडी चुना गया है सिडबी का। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। Who has been recently appointed as the new Chief Justice of Allahabad High Court? Allahabad High Court के नए चीफ जस्टिस किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा जस्टिस संजय यादव। जस्टिस संजय यादव को नया चीफ जस्टिस चुना गया है इलाहाबाद हाई कोर्ट का। अब दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिलेगी चैनल पे, एक प्लेलिस्ट रहेगी ALL STATIC GK TOPICS के नाम से, जिसमें आपको 100 प्लस टॉपिक कवर कराए गए हैं। हर एक टॉपिक आपको डिटेल में डिस्कस करा गया है, चाहे कोई भी टॉपिक हो, चाहे क्लासिकल डांस फॉर्म्स हो गए, चाहे नेशनल पार्क्स हो गए, न्यू अपॉइंटमेंट हो गई, present heads हो गए, हर एक टॉपिक आपको डिटेल में बताया गया है। तो इसका जो लिंक रहेगा, ये जो प्लेलिस्ट रहेगी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस प्लेलिस्ट को भी ज़रूर एक बार देखें। तो क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, who has been recently appointed as the new finance secretary? तो नया फाइनेंस सेक्रेटरी किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा टीवी सोमनाथन। टीवी सोमनाथन जो है इनको चुना गया है नया फाइनेंस सेक्रेटरी इंडिया का।
Who has been recently appointed as the Chief Statistician of India by the central government? तो चीफ स्टैटिस्टिशियन किसको चुना गया है भारत का सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा doctor JP Samant. Doctor JP Samant जो हैं इनको चीफ स्टैटिस्टिशियन चुना गया है भारत का। Recently Raj Iyer of Indian origin became the first chief information officer CIO of which country army? तो कौन सी कंट्री की आर्मी रहेगी जिनका की चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर चुना गया है इंडियन ओरिजिन के राज अय्यर को? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूएसए। तो अमेरिका की जो आर्मी रहेगी उनके लिए चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर चुन लिया गया है इंडियन ओरिजिन के राज अय्यर को। Who was named People's Advocate for the Climate Change Summit COP26 to be held in November 2021 in Scotland? तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि क्लाइमेट चेंज समिट जो हुई है कॉप 26 वो कहाँ पे हुई है? तो आपका आंसर हो जाएगा स्कॉटलैंड में। तो इसके लिए जो नाम दिया गया है पीपल्स एडवोकेट का वो किसको दिया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेविड एटनबर्ग। डेविड एटनबर्ग जो है इनको चुना गया है people's advocate climate change summit COP 26 में। Who has been recently appointed as the director of the Atal Pension Mission? Atal Pension Mission या फिर अटल पेंशन योजना, इसके लिए डायरेक्टर किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा चिंतन वैष्णव। चिंतन वैष्णव जो है इनको डायरेक्टर चुना गया है अटल पेंशन मिशन का। Who has been recently appointed as the CEO of Amazon? तो अमेजॉन जो कंपनी रहेगी उसके सीईओ किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एंडी जेसी। एंडी जेसी जो है इनको चुना गया है सीईओ अमेजॉन कंपनी का। इनसे पहले कौन था? तो इनसे पहले जेफ बेजोस जो थे ये सीईओ भी थे और चेयरमैन भी थे अमेजॉन के। Who has been recently appointed as the new director of Britannia? पीछे हम क्वेश्चन को काफी बार डिस्कस कर चुके हैं। हमारा आंसर हो जाएगा उर्जित पटेल। उर्जित पटेल जो हैं जो कि फॉर्मर रिजर्व बैंक के गवर्नर रहेंगे, इनको चुना गया है नया डायरेक्टर ब्रिटानिया कंपनी का। Who has been recently reappointed as the Chief of Research and Analysis Wing? तो दोबारा अपॉइंट कर लिया गया है Chief Research of Analysis Wing का, तो हमारा आंसर हो जाएगा समंत कुमार गोयल। समंत कुमार गोयल को ही दोबारा अपॉइंट कर लिया गया है रॉ का chief. Who has been recently appointed as the new chairman of AIBA? तो AIBA जो है ये बॉक्सिंग से रिलेटेड एक ऑर्गेनाइजेशन रहेगी, तो इसके नया चेयरमैन किसको चुना गया? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, हमारा आंसर हो जाएगा मैरी कॉम। मैरी कॉम को चुन लिया गया है AIBA का नया chairman. Which Indian has been included as a member of the high level advisory group constituted by the World Bank and IMF? तो IMF और वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप जो है वो तैयार किया गया था, तो उसका मेंबर किसको चुना गया है जो कि एक भारतीय रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोंटेक सिंह आलूवालिया। मोंटेक सिंह आलूवालिया जो हैं ये एक इंडियन रहेंगे जिनको कि मेंबर चुना गया है हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप का, जो कि कॉन्स्टिट्यूट करता है वर्ल्ड बैंक और IMF।
Who has been recently appointed as the new Director General of Assam Rifles? तो असम राइफल्स के डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रदीप चंद्रन नायर। प्रदीप चंद्रन नायर जो है इनको चुना गया है आसाम राइफल्स का director general. Who has been recently appointed as the head of Intelligence Bureau IB? IB का हेड किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरविंद कुमार। अरविंद कुमार को आईबी का हेड चुना गया है। Who has been recently appointed as the Director General of NSG National Security Guard? तो हमारा आंसर हो जाएगा M A Ganapati. M A Ganapati जो है इनको एनएसजी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स का डायरेक्टर जनरल चुन लिया गया है। Who has been recently appointed as the President of International Narcotics Control Board INCB? INCB का प्रेसिडेंट किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा जगजीत पवादिया। जगजीत पवादिया जो है इनको आईएनसीबी का प्रेसिडेंट चुना गया है। Marcelo Rebelo de Sousa has been recently appointed as the president of which country? तो मार्किलो रिबेलो डिसूजा जो है इनको अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है कौन सी कंट्री का प्रेसिडेंट? तो हमारा आंसर हो जाएगा पोर्तुगल। तो पोर्तुगल जो कंट्री रहेगी वहां का प्रेसिडेंट चुना गया है मार्किलो मार्किलो रिबेलो डिसूजा को। Which Indian has been recently appointed as the World Bank Education Advisor from June 2021 to June 2024? तो जून 2021 से लेके जून 2024 तक के लिए वर्ल्ड बैंक एडुकेटर एडवाइजर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रंजीत सिंह दिसाले। रंजीत सिंह दिसाले जो है इनको चुना गया है वर्ल्ड बैंक का एजुकेशन एडवाइजर जून 2021 से जून 2024 तक के लिए। Who has been recently appointed as the president of the Asian Cricket Association? तो एशियन क्रिकेट एसोसिएशन की अगर बात करी जाए तो इसका प्रेसिडेंट चुना गया है, तो वो कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा जय शाह। जय शाह जो है इनको चुन लिया गया है प्रेसिडेंट एशियन क्रिकेट एसोसिएशन का। Who has been recently appointed as the president of International Hockey Federation, जिसको कि एफआईएच भी बोला जाता है। तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का प्रेसिडेंट किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र बात्रा। नरेंद्र बात्रा को चुन लिया गया है प्रेसिडेंट इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का। Who has been recently appointed as the Director General of National Cadet Corps? तो नेशनल कैडेट कॉर्प्स जिसको कि एनसीसी भी बोलते हैं, इनके डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तरुण कुमार। तो तरुण कुमार जो है ये नए डायरेक्टर जनरल रहेंगे एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स के, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो आप वीडियो को जरूर लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिलेगी चैनल पे, जो कि आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है। और दोस्तों हमारे द्वारा दो ई बुक हैं जो कि आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं। एक तो 600 क्वेश्चंस की Current Affair की दो की ई बुक रहेगी, जिसमें आपको 600 क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए गए हैं, जो कि सिर्फ आपको 29 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। और दूसरी रहेगी 2000 क्वेश्चंस की ई बुक, जिसमें 500 science question, 500 current affairs, 500 static GK और 500 जनरल नॉलेज क्वेश्चन रहेंगे। वो आपको सिर्फ 99 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। दोनों का लिंक जो रहेगा वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप दोनों को जाके बाई करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। धन्यवाद दोस्तों।